आजकी हमारी इस class में हम बात्षित करने जा रहे हैं brandышianal formatting के बारे . conditional form formlich त लिए कि आप normal format करते हैं जिसे आपने आहाँ से लेक के और यहां से आपने format अपलाई कर दिया तो format को इस से कोई लेना देना नहीं है कि आपने जी सेवन के ऊपर क्या टाइप किया है आपने जी सेवेन के ऊपर क्या ताइफ किया है इसका कोई लेना देना नहीं उस ने जुस्ट अब यहें पे हम कलर करना चाहते हैं जैसे कि आप हाइलाइट करना चाहते हैं तक तक हम चाहते हैं कि जहां पर हम हाइलाइट कर देंगे तो हमारा नजर से उसी पर जाएगा न तो पहले तो आप कॉलन को सेलेक्ट किजिए कंडिशनल फॉर्मेंटिंग में जाएं यहां पर पहला आता हाइलाइट जिसमें है ग्रेटर दैन किसी पार्टिकुलर नंबर से बड़ा हमने क्लिक किया और यहां पर फिप्टी दे दिया तो फिप्टी से उपर जितने भी नंबर उस पर डिफॉल्ट कलर लग दिया और आप कलर को जिसे बिद के बाद यहां दिख रहा है इसको यहां से अपने हिसाब से जो कलर करना चाहते हैं कर सकते हैं जैसे कि एलो कर दिया हमने ग्रीन कर दिया हमने हम अपनी फॉर्मेटिंग को चूज कर सकतेंगे कैसा फॉर्मेट होना चाहिए अब ओके करने के बाद जहां जहां 50 से उपर था वह हाइलाइट हो गया अब हाइलाइट ही नहीं हुआ इसको मेंटेन रखेगा इसको मेंटेन भी रखेगा जैसे हमने 47 को 74 कर दिया देखिए हाइलाइट हो गया हो गया हो गया है और करेट में 60 के जगा पर मैं 16 कर दिया तो कंडिशनल फॉर्मेटिंग ना की हाइलाइट करती है और हाइलाइट को मेंटेन भी रखती है हाइलाइट ही नहीं करती है हाइलाइट को मेंटेन रखती है कि ओके अब इसके और क्या क्या है एक पर देख लेते हैं तो कंडिशनल फॉर्मेटिंग के हाइलाइट शेल्स रूस में ग्रेटर दें किसी पर्टिक्लर नंबर से बराव लेस दैन किसी नंबर से छोटा बिट्वीन दो नंबर की बीज की वैलू जैसे मैंने हाँ पर 50 और एक कर दिया तो 50 और एक के बीज के जो भी वैलू है उसको हाइलाइट कर देगा जैन तेखिए नो तरिक्स ऑर्ट हो गया तो यहां पर डेट भी डाल सकते है और इस तरह से यहां पर टाइम भी डाल सकते क्या नहीं डाल सकते तो इसमें हम टैक्स नहीं डाल सकते जैसे कि ग्रेटर दैन फोजा हम यहां पर greater than फूजा नहीं डाल सकते हैं डेंड पूजा नहीं डाल सकते हैं क्योंकि ऐसा करना ठीक नहीं रहेगा ओके एकोल्टू में हम सब कुछ भी डाल सकते हैं equal to means except sale value equal to पे क्लिक किया यहां में डाला तूजा तो जहां-जहां पूजा है उससे सब को हाइलाइट जाएट कि यह आपका टेक्स ही नहीं आप पर्टिकुलर नंबर करना चाहते हैं तो इक पर्टिकुलर डेट के मुझे जनबरी दोजार बीज को हालाइट करना है एक पल्टू तेन्थ जैन ट्वेंटी ओके लेकिन एक जैल वैलू जैसे कि मैंने यहां पर हाइलाइट याउप इक पूजा पर यहां पर देखें शिप पूजा राइट हुआ पूजा क्यार सिंग पूजा सिंग एह हाइलाइट नहीं और क्या है क्योंकि एक यहां पर देखिए टेक्स्ट बैट कंटेंट एकस्ट बैट कंटेंट तो यहां पर अग्र मैंने पूजा लिग दिया तो देखिए पूजा और पूजा सिंग दोनों हाइलाइट हो गया ठीक है तो टेक्स टेट कंटेंब में क्या किया कि सिमिलर टू करते हैं कि पूजा डाल दिया तो पूजा किसी के सांत थो आगे पीछे बीच में कहीं भी हो वो पूजा होना चाहिए औह। कर देगा ठीक है जावेद जी आनान जी जावरदन जी जी सर्थ कि अब इसमें आगे बात करते हैं हम देट और जैसे कि यहां पर अगर माल लिए कि अभी मैं करेंट सिस्टम यह दालता हूं जैसे कि मैं मैं का देट है मैंने डालकर दिया तो मुझे आज के रेट हाइलाइट करनी है तो कंडीशनल प्रमेट्टिंग में हम इक कोल टू में जाएंगे और आज दारीक है छे मई यहां पर छे मई डालेंगे हाइलाइट लेकिन छे मई एफिक्स रहेगा कि अश्टम फाइल को घुलेंगे तो आपको छे मई नहीं दिखाएगा ओके है छे मई कि दिखाएगा इस समझें लेकिन मैं चाहता हूं कि मेरे system date से connect हो जाए, मैं चाहता हूं कि मेरे system date से connect हो जाए उसके लिए हम date occurring का इस्त्माल करेंगे conditional formatting के अंदर यह रहा आपका date occurring क्लिक करते हैं डेट ऑकरिंग में यहां में आप्शन मिलता है इस्तडे टुडे टुमॉरो लास्ट सेवन देज्ट लास्ट वीग इस वीग नेक्ट्स वीग नेक्स लास्ट मन्ट इस मन्ट नेक्स मन्ट कि ओके इसे पर टुडेश्ट किया ताज की डेट तुमॉरो कल की डेट लास्ट से विल साथ दिन का दिस वीक दिस वीक में देकर साथ तरिक तक आ गया कि हो मंदे टू सब्सक्राइड करता है नेक्स वीक लिए दिस मांथ पुरा मही को स्टेक्ट कर लिया अब बात करते हैं दूब्लिकेट वैलू किसी सेलेक्टेड एरिया में कोई वैलू मोर देन वान टाइम है तो दूब्लिकेट से आप हाईलाइट कर सकते हैं जैसे मैं अलग सेल पर बताता हूं कि मैंने यहां पर एकाउंट नंबर लिखा है मैं चाहता हूं को भी पर्स अनलिस में एकाउंट नंबर दो बार न टाइब करें तो कंडिशनल फॉर्मेटिंग के अंदर हम डूब्लिकेट वैलू को क्लिक करेंगे अब यहां पर वान हुआ जैसे नीचे कहीं वान होगा दोनों हाईलाइट ही जाए तो हमने कंडिशनल वुमेटिंग के हाईलाइट से सुन को कवर किया हमने क्या सिखा हमने सिखा ग्रेटर लेस देन बिट्वीन एक्वल टू टेक्स दाट कंटेन डेट और रिंग अन डुब्लिकेट वैलू कि या लगना आप स्वी को समंझ में आ गया जै बर्दन जी आमन जी जावेद जी कोई दिक्कत आपको इसमें नहीं सर्थ लियर है हलो तो फिर से बता दिए उसी आपका आता है जैक्स दैड कंटेंड टेक्स दैड कंटेंड क्या होता है कि कभी-कभी हमारा पास जो डेटा होता है उसमें कभी-कभी दिक्कत हो जैसे माले कि है और कहीं पर मांन लिजे कि आपका डेल ही है और जो है यह तो दिशन अगर आपने केजिसन फार्मेटिंग में अगर एकुल टू लिगी यह तो निज यहां पर हम कंडीशनल फार्मेंटिंग में टेक्स दैट कंटेन का इस्तमाल करेंगे और यहां पर डैल ही लिखेंगे अब यहां देखिए डैल ही निव डैल ही दोनों हाइलाइट करेगा वह जी हाँ वारब जी गुड़ीवनिंग जाह वाज लेट हो गया है आज ट्राफिक था रास्ते मेरा जाहां में लिख गया कोई बात निसेशन रिकॉर्ड कर लिया है क्लास के बार में बेज भी रहा है कल की रिकॉर्डिंग मिली थी आपको अब जो है हम बात कर रहे हैं यह समझ में आगे डियर गेटर दर्न कर दो जो भी यह तो फिप्टी से ऊपर तो जो भी हो यह highlight हो जाएगा यहां से सब्सक्राइब कर सकते हैं उसी तरीकें से हमने यहां भी किया लेज दैंसी नंबर से छोटा बिट्वीन दो नंबर की बीच में इक्वल्टू पिसी पार्टिक्लर नंबर को टेक्स दैं कंटेंट कभी करते हैं इससे कि मारें सिटी और यह था मैं अगर तो नियु दैली नहीं होगा ना है कि यहां पर यहां और दूब्लिकेट जो नंबर मोर दैन वन टाइम है उसको है कि वरब जी वरब जी समझने आगया आपको अब बात करते हैं टॉप बॉर्टम रूल जैसे और मुझे यहां नप्रपी में करता हूं अब तोप तेन आइटम से उख तो आप देख सकते हैं तो तो तरह से हाइलाइट यहां पर सकते हैं यहां पर समझेंगे तभी इसको आप समझ पाएगे तो इसमें आता है अब आवरेज तो स्लेक्टेड एडिया है उसका एक आवरेज है जो कि आप यहां देख रहे हैं इस आवरेज से ऊपर हो तो यह आपका अवब आवरेज करता है हाइलाइट के और बिलो आपका बिलो आवरेज करके देख में नंबर चेंज होगा तो आवरेज भी चेंज होगा कि यह दैन बार यह आती है डेटा बार अब देशे कि मुझे नहीं पता कि जो एक्टी फोर है और टॉपर है या बीच का है या लोवर है मैं इसका पोजीशन क्या है पूरे ओवरॉल सेल में तो उस केस में डेटा वार आपको एक बार बना के देता है जैकि देख पा रहे ह है कि इसको अलग एक सेल पर बता करके दिखाऊं आपको यहां पर जैसे वान टू त्री फोर पाइप सिक सेवन एट नाइन टेन और हमने इसको सेलेक्ट कर लिया कंडीशन कामेंटिंग में हम डेटा वार को सेलेक्ट कर जैसे से मैं बार बर रहा है आप देन नंबर बर रह है तो यहां जो देखेंगे बार के अलग-अलग colors design है वाकि सबसेल की बात करते हैं तो color scale क्या करता है कि कलिक जिसे की color के जरिये indicate करता है color के जरिये indicate करता है तो सेलेक्ट कीजिए यह आपका कि रेट टू ग्रीन जितना ज़्यदा रेट है और जो ग्रीन है वह हमारा 10 है लेकिन आपको clear समझाना है तो आइकन में इसका इस्तमाल कर सकते हैं और यहां पर और भी तरह कि आइकन्स है जिसका यूज आप कर सकते हैं ठीक है कि उसके बाद आती है कि अगर माल लिजिए आइकन्स हमने लगा लगा दिया उसमें कुछ चैंजिंग करने जैसे मैंने यहां पर कहा कि वाई ग्रेटर दैं 50 अमझे ग्रेटर दैं 50 में करना है मुझे यहां पर यह तो मैं क्लियर रूल्स करण और फिर दुआश्य प्रॉस्ट नगे उए हैं उसका लिस्ट आपको यहां दिक जाए और डबल क्लिक करके यहां आपकर कर सकते हैं और कंडिशन जोड़ी नहीं कि आप एक ही लगाया जादा भी लगा सकते हैं जैसे कि मैंने यहां पे लगाया कि कर सकते हैं कि कि अभी अभी हम सिर्फ यहां पर रैंप बिट्वीन की मदल से कुछ नंबर दिये हुए अब मुझे इस नंबर में मालश कुछ पर्टिक्रान नंबर को सर्च करना है कि है या नहीं है तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि इस एरिये को सेलेक्ट कर दो और यहां इक व्कौल टू आता है अब एक्वल तो पे आप में यहां पर अगर 50 जाल के इंतरे बाटता हूं जहां जांजा 50 है जहां जांजा 60 है जहां जांजा 40 है वह हाइलाइट तो यह चीजे भी सब्सक्राइब कर दिए कैसे हमने इसको यहां पर लिया है यहां यहां करके हम सेल को क्लिक कर दिए जालना चाहते है ठीक है सबज़के समझ कर तो आप लोग इसकी प्रैक्टिस कर लें रिकॉर्डिंग आपके पास है इनके पास रिकॉर्डिंग में थोड़ी दर में भीज़ देता हूं क्या सब के पास डेटा है प्रैक्टिस करने के लिए आपके पास आपके सामने करके दिखाया मैं इसी बेटा को आपको बेज़ देता हूं ठीक है यह सुर्डिंग तो कि आज़े सब्सक्राइब कर दो कि आपके संब्सक्राइब कर दो